Hello guys, welcome to automobile Guruji. Friends, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं एस एच वी एस, जिसे कि आप बोलते हैं Smart Hybrid vehicle system भी बोलते हैं। तो गाइस, आज हम इस टेक्नोलॉजी के बारे में एक एक करके डिटेल से बात करेंगे कि ये टेक्नोलॉजी क्या होता है, कैसे काम करता है और इसके आ, गाड़ी में होने से आपको क्या-क्या फीचर्स, क्या-क्या एडवांटेजेस मिलते हैं, ये किस तरह आपकी गाड़ी की फ्यूल एफिशिएंसी एंड परफॉर्मेंस को इंक्रीज करता है। तो आज इस वीडियो में हम इन सभी पैरामीटर्स के बारे में एक-एक करके डिटेल से जानेंगे। तो आइए गाइस, बने रहिए वीडियो में शुरू से अंत तक। चलिए शुरू करते हैं। तो guys, S H V S technology सबसे पहले इंडिया में मारुति सुजुकी ने 2015 में अपने सियाज मॉडल के साथ लॉन्च किया और आज मारुति सुजुकी की टोटल 6 मॉडल में ये फीचर्स अवेलेबल है, जो कि गाइस है S Cross, Ciaz, Ertiga, XL six, Baleno और ब्रेजा में ये फीचर्स अवेलेबल है। आप कभी भी गाड़ी खरीदते हैं तो आपको इन सभी मॉडल में ये फीचर्स अवेलेबल हैं और आप ले सकते हैं। तो गाइज सबसे पहले शुरू करते हैं कि S H V S technology होता क्या है गाइज। तो गाइज मैं बता दूं कि पहले क्या होता था कि आपकी जो गाड़ियां होती थी उसमें एक कन्वेंशनल ऑल्टरनेटर लगा हुआ रहता था। अब जब Smart Hybrid टेक्नोलॉजी जब कंपनियों ने अपनी गाड़ी में टेक्नोलॉजी को इनरोल किया तो उसके बाद हम कन्वेंशनल ऑल्टरनेटर को रिप्लेस करके उन्होंने एक I S G unit लगाया, जिसे कि हम बोलते हैं इंटीग्रेटेड स्टार्टर जनरेटर बोलते हैं, जिसे कि मारुति सुजुकी की अगर आप कोई भी कार लेते हैं तो ये समझ लीजिए कि this is the heart of Maruti Suzuki smart hybrid cars. Guys, ये I S G unit install होती है डुअल बैटरी सेटअप के साथ, जिसमें कि एक बैटरी होती है lithium ion high capacity battery होती है और दूसरी होती है गाइस पीबी एसिड बैटरी होती है। तो गाइस क्या होता है, जब गाड़ी हमारी रनिंग कंडीशन में रहती है तो ये हाई कैपेसिटी बैटरी क्या करती है कि एनर्जी को स्टोर कर लेती है। जब हम गाड़ी में ब्रेक अप्लाई करते हैं या गाड़ी की स्पीड को जब हम स्लो कर रहे होते हैं तो उस समय क्या करती है कि उस एनर्जी को ये स्टोर कर लेती है बैटरी में, और इस स्टोर्ड एनर्जी को यूज करती है जब हम गाड़ी को कभी जैसे कि आप गाड़ी को एसिलरेट कर रहे हो, किसी अप हिल पे चढ़ा रहे हो, तो उस समय हमें क्या होती है, ज़्यादा टॉर्क की ज़रूरत होती है। तो उस समय इसमें एक torque assist function होता है जो कि गाड़ी को एनर्जी आईएसजी से प्रोवाइड करता है बैटरी के थ्रू, जिससे कि आपको बेहतर परफॉर्मेंस और फ्यूल एफिशिएंसी मिलती है। अब गाइस चलते हैं इसके बारे में डिटेल से बात करते हैं कि ये सारा प्रोसेस होता कैसे है। तो चलिए एक एक करके शुरू करते हैं। अब देखिए गाइस, आईएसजी के तीन फंक्शन होते हैं गाइस। फर्स्ट होते हैं brake energy regeneration function, second होता है idle start stop function and third होता है टॉर्क असिस्ट फंक्शन। तो गाइस सबसे पहले जानते हैं ब्रेक एनर्जी रीजनरेशन के बारे में। क्या होता है गाइस, जब गाड़ी हमारी रनिंग कंडीशन में होती है तो उस समय जो आईएसजी यूनिट होती है वो कन्वर्ट कर देती है जो काइनेटिक एनर्जी। जब आपकी गाड़ी चल रही होती है तो उस समय गाड़ी में काइनेटिक एनर्जी होती है, तो जो काइनेटिक एनर्जी प्रोड्यूस होती है गाड़ी में, और जब हम गाड़ी की ब्रेकिंग करते हैं या गाड़ी को जब स्लो डाउन करते हैं, हम रोकने की कोशिश करते हैं, तो उस समय इस एनर्जी को आईएसजी क्या करता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है और इस एनर्जी को स्टोर कर लेता है डुअल बैटरी सेटअप में, और फिर इस एनर्जी को हम यूटिलाइज करते हैं री, जब इंजन को रीस्टार्ट करना होता उस समय, और जब हमें इंजन को एक्स्ट्रा टॉर्क प्रोवाइड करने की जरूरत होती है एक्सीलरेशन के दौरान, तो उस समय हम एनर्जी प्रोवाइड करते हैं। तो ये गाइस ब्रेक एनर्जी रीजनरेशन का फंक्शन है। सेकेंड गाइस चलते हैं idle start stop function. Guys ये टेक्नोलॉजी कार को हेल्प करता है ऑटोमेटिकली टर्निंग ऑफ करने के लिए जब इंजन हमारी आइडल कंडीशन में हो, और ये क्विकर एंड साइलेंट रीस्टार्ट कर देता है इंजन को जब आप एक बार क्लच को प्रेस करते हो, जिससे हमारी की idle stop function properly work करती है। और ये हमें हेल्प करता है प्रिजर्विंग फ्यूल को जब आप ट्रैफिक में होते हो, हैवी ट्रैफिक में होते हो और स्लो मूविंग ट्रैफिक हो जहाँ की गाड़ी बिल्कुल स्लो चल रही, तो उस समय आपको ये काफ़ी इस तरीके से इंजन स्टार्ट स्टॉप फंक्शन को यूज करके ये काफ़ी हद तक आपकी फ्यूल एफिशिएंसी बढ़ा देती है और आपको ड्राइव कंफर्ट भी फील होता है। अब गाइस चलते हैं थर्ड पॉइंट जो है वो है टॉर्क असिस्ट फंक्शन है गाइस। तो गाइस जो एनर्जी ब्रेक एनर्जी रीजनरेशन में स्टोर्ड होती है उस एनर्जी को आईएसजी यूनिट क्या करती है, जब हमें हमारी गाड़ी में टॉर्क की जरूरत होती है, एक्सीलरेशन की जरूरत होती है, उस समय ये आईएसजी एक तरीके से मोटर की फंक्शन की तरह वर्क करता है। मोटर का क्या काम होता है गाइस कि वो क्या करता है कि हम उसको इलेक्ट्रिकल एनर्जी देते हैं तो वो क्या करती है, मैकेनिकल एनर्जी प्रोवाइड करती है। तो सेम वर्क उस समय आईएसजी ये करने लगता है और जो सप्लीमेंट होता है, जो एनर्जी का जो सप्लीमेंट है वो इंजन को असिस्ट करने लगता है, जिससे रिजल्ट में हमें बेहतर टॉर्क प्रोवाइड मिलती है और हम गाड़ी की परफॉर्मेंस बेहतर फील करते हैं। मीन्स जो स्टोर्ड एनर्जी है उस समय ये मोटर की तरफ फंक्शन करने लगता है और इंजन को ये और मैकेनिकल पावर सपोर्ट प्रोवाइड करता है। एनर्जी Lithium-ion Battery से लेके ये इंजन को प्रोवाइड करता है। गाइस बेसिकली ये तीन फंक्शन पे हमारी जो smart hybrid vehicle system technology है वो काम करती है। अब गाइस हम बात करते हैं इसके एडवांटेजेस की। गाइस हम एडवांटेज की बात करें तो गाइस फ्यूल एफिशिएंसी ऑटोमेटिक है। जब वो एनर्जी स्टोर करेगा और जब हम एक्सेलरेट करेंगे उस समय हमें एनर्जी मिलेगी, तो ऑब्वियस सी बात है इंजन को कम वर्क करना पड़ेगा। It means वो कम फ्यूल कंजप्शन करेगा और हमारी फ्यूल एफिशिएंसी बढ़ जाएगी। सेकेंड गाइस है ड्राइविंग परफॉर्मेंस। गाइस जो इसमें torque assist function होता है वो क्या करता है, इंजन को पावर प्रोवाइड करता है ड्यूरिंग एक्सीलरेशन, जिससे क्या होता है इंजन का जो लोड है वो इंजन को कम लोड, मतलब इंजन पे कम लोड पड़ता है, जिसकी वजह से क्या होती है आप बेहतर इंजन की लाइफ मिल पाती है और आप बेहतर परफॉर्मेंस फील करते हो। थर्ड गाइस है ऑटोमेटिकली स्टॉप स्टार्ट फंक्शन आपको मिलता है, जो कि आपको ड्राइविंग कंडीशन को बहुत स्मार्टली ये मॉनिटर करता है, जिससे आप काफ़ी कंफर्ट फील करते हो और ये फ्यूल सेव भी करता है। और इसकी वजह से गाइस इमिशन में भी रिडक्शन मिलता है। क्या होगा कि जब हम सेव फ्यूल को सेव करेंगे, फ्यूल कंजप्शन सेव होगा और हमारी एफिशिएंसी इंप्रूव होगी। It means क्या होगा कि इन्वायरमेंट में कम से कम पॉल्यूशन होगी, कम से कम इंजन वर्क करेगा तो पॉल्यूशन कम से कम होगा। तो इस वजह से हमें इमिशन में भी रिडक्शन देखने को मिलता है। अब गाइज हम बात करते हैं कि हमें इस टेक्नोलॉजी जिस भी गाड़ी में ये फीचर्स अवेलेबल किया गया है वो गाड़ी हमें क्यों खरीदना चाहिए, हमें क्या इससे फायदा। तो चलिए अब बेनिफिट की बात करते हैं गाइस। तो देखिए इसमें दो मेजर रीजन है कि आपको ये गाड़ी खरीदनी चाहिए जिसमें ये फीचर्स हो। फर्स्ट रीजन जो है गाइस वो है ऑटोमेटिक स्टार्ट स्टॉप का फंक्शन है, जो कि आपकी फ्यूल को सेव करता है ड्यूरिंग आइडल में। क्या होता है गाइस, जब आपकी कार किसी ट्रैफिक और रेड लाइट, मतलब कि जब ट्रैफिक में जब रेड लाइट हो, आपकी गाड़ी वहां पे रुकी हुई है और वो सारी कंडीशन जो भी ऑटोमेटिक स्टॉप स्टार्ट का जो कंडीशन होता है उस कंडीशन को अगर मीट करती है आपकी गाड़ी, तो क्या होगा, आइडल स्टॉप स्टार्ट आपकी जो इंजन है कार की वो ऑफ कर देगा। जब कुछ देर के बाद आप देखोगे गाइस कि ट्रैफिक क्लियर हो गया है, ग्रीन लाइट हो गई, तो उस समय क्या करोगे आप, जैसे ही क्लच को डिप्रेस करोगे आईएसजी यूनिट क्या करेगा, उस स्टोर एनर्जी को यूज करके आपकी कार ऑन करने के लिए सबसे पहले तो कार को ऑन कर देगा। अगर ये आप सोचो इस टेक्नोलॉजी के बारे में कि इस तरह का फीचर्स अगर आप किसी ट्रैफिक एरिया में आपको कभी ऑफिस जाना पड़ता है तो अगर ट्रैफिक एरिया से गुजरना पड़ता है तो ये फंक्शन आपके लिए एक वरदान साबित हो सकता है और आपकी फ्यूल एफिशिएंसी में आपको काफ़ी डिफरेंसेस मिलेंगे। तो एक ये गाइज स्ट्रॉन्ग रीजन है इस फंक्शन की, इस फीचर्स की गाड़ी खरीदने के लिए। सेकेंड गाइज है torque assist, जो कि गाइज पिकअप को इंप्रूव करने के लिए भी आप इसको मेजर मान सकते हो कि जब आप सपोज that engine अपना टॉर्क प्रोवाइड कर रहा, अगर उसे किसी एक्सटर्नल सोर्स से अगर टॉर्क मिल रहा है, it means क्या होगा, गाड़ी की जो पिकअप है वो इंस्टेंट आपको मिलेगी, आपको लैक ऑफ पिकअप कभी फील नहीं होगा, जिससे आप बहुत बेहतर ड्राइविंग कंफर्ट फील करोगे। क्या होता है गाइस, जो torque assist function है गाइस, उस समय क्या होता है कि जब आईएसजी यूनिट होता है वो क्या करता है कि वो मोटर की तरह फंक्शन करता है और इंजन को पावर असिस्ट करता है ड्यूरिंग पिकअप। जब क्या होता है फ्यूल कंजप्शन इज मोर, ज़्यादा होता है, और ये इम्प्रूव करता है driving performance and save fuel when the car is picking up speed, जब वो ज़्यादा स्पीड में गाड़ी हम भगा रहे हैं। तो गाइस ये रीज़न था। तो एक ये मेरा आइडिया, अगर आज के टाइम में आप गाड़ी खरीद रहे हो तो मस्ट है आप Smart Hybrid व्हीकल टेक्नोलॉजी को प्रेफर करें, ये आपके लिए बहुत बेहतर साबित हो सकती है। तो guys thank you for watching this video. I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आप कुछ अपनी राय देना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में टाइप करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।